Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। Aaj ke is video mein मैं आप लोग के साथ में 4 Tucks Blouse की बैक पार्ट और front part की कटिंग एंड स्टिचिंग शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने लिया है लाइनिंग वाला फैब्रिक। ऊपर से मैंने पहले फैब्रिक को सीधा कर लिया है क्योंकि लाइनिंग वाला ब्लाउज़ मैं बना रही हूँ, इसलिए हम पहले लाइनिंग वाले फैब्रिक की कटिंग करेंगे। बैक पार्ट में जितनी भी आपकी तैयार लेंथ है उसमें प्लस वन इंच लेकर आपको निशान लगाना है। तो मेरे इसमें साढ़े चौदह इंच है लंबाई तैयार, उसमें प्लस वन इंच करेंगे तो साढ़े पंद्रह इंच पर मैंने एक निशान बना लिया है। अब हम लगाएंगे शोल्डर का निशान। बैक नेक जो है वो डीप रहेगा, इसीलिए जो शोल्डर है वो मैं लेने वाली हूँ साढ़े पाँच इंच। यहाँ पर साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाऊंगी। अड़तीस चेस्ट साइज़ के लिए मैं बना रही हूँ ये ब्लाउज़, तो उसके अकॉर्डिंग ही हम सारे मेजरमेंट लेंगे। अब यहाँ पर आर्म होल लेना है जो कि मैं लगाऊंगी साढ़े छः इंच पर। तो यहाँ पर साढ़े छः इंच पर निशान लगा के हम स्केल से एक सीधी लाइन बना लेंगे। और अब इसके बाद में देखिए चेस्ट 38, उसका चौथा भाग लेंगे तो आएगा साढ़े नौ इंच और डेढ़ इंच मार्जिन। इस तरह से ये दो निशान हम लगाएंगे। कमर है बत्तीस इंच, उसका चौथा भाग लेंगे जो कि होगा आठ इंच, और क्योंकि बैक पार्ट है तो डार्ट रहेगा एक इंच का और डेढ़ इंच मार्जिन। इस तरीके से निशान लगाने के बाद में स्केल से हम इन निशानों को मिला लेंगे। आपका जो भी चेस्ट साइज़ है उसका चौथा भाग लेके आप निशान लगा सकते हैं फिटिंग का, और डेढ़ इंच या दो इंच जो भी आप मार्जिन लेना चाहे ले सकते हैं। डार्ट का निशान लगाएंगे साढ़े चार इंच पर, लंबाई भी रखेंगे साढ़े चार इंच, और दोनों साइड हम हाफ हाफ इंच लेंगे क्योंकि एक इंच का डार्ट रहेगा, और इन निशानों को हम इस तरह से ऊपर मिला लेंगे। अब इसके बाद में हम आर्म होल का जो शेप देते हैं उसके लिए निशान लगाएंगे। बैक आर्म होल का डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे, आधा इंच डाउन करेंगे शोल्डर और फिर सेंटर लेंगे। अब इन निशानों को मिलाते हुए हम बैक आर्म होल का शेप बना लेंगे। बहुत ही आसान तरीके से आप इस तरह आर्म होल का शेप दे सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी और बहुत आसानी से ये शेप बन जाएगा। बैक पार्ट का जो नेक है वो मैं अभी कट नहीं कर रही हूँ, उसके लिए सेपरेट मैंने वीडियो बनाया है जिसमें कि बहुत सारी चीज़ें और भी मैंने बताई है। उस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा जिसमें कि मैंने बैक नेक की कटिंग एंड स्टिचिंग बताई हुई है। अब यहाँ पर मैंने फैब्रिक ले लिया है फ्रंट पार्ट के लिए। इसकी चौड़ाई हम बैक पार्ट से थोड़ी ज़्यादा रखेंगे और लंबाई में हाफ इंच ज़्यादा लेंगे, यानी कि यहाँ पर सोलह इंच पर मैं निशान लगाऊंगी। जितनी तैयार लेंथ है उसमें डेढ़ इंच प्लस करके आपको यहाँ पर निशान लगाना है और यहाँ इस लाइन को हम सीधा कर लेंगे। इसके बाद में हम सारी मार्किंग करेंगे जैसे हमने बैक पार्ट में की थी, लेकिन पहले क्योंकि फ्रंट ओपन ब्लाउज़ में बना रही हूँ तो हाफ हाफ इंच पर यहाँ निशान लगाएंगे हुकाई की पट्टी के लिए। इससे आपकी जो ब्लाउज़ की फिटिंग है ये और अच्छी आती है, तो उसके लिए हमने यहाँ पर निशान लगाया। अब साढ़े पाँच इंच पर हम निशान लगाएंगे शोल्डर का और साढ़े छः इंच पर निशान लगाएंगे आर्म होल का, और उसके बाद इन लाइन को जो है ड्रॉ कर लेंगे स्केल से।
और यहाँ पर अब फिटिंग के लिए हमें निशान लगाना है तो अड़तीस चेस्ट साइज़ का चौथा भाग हो जाएगा साढ़े नौ इंच। इसमें जो मार्जिन है हमें हाफ इंच ज़्यादा लेनी होगी, तो अगर डेढ़ इंच आपने लिया है तो यहाँ पर आपको दो इंच लेना है। सेम यहाँ पर आठ इंच पर निशान लगाएंगे। अब आपको यहाँ पर जो टक्स लेना है फ्रंट में बड़ा टक्स लेना है क्योंकि अड़तीस चेस्ट साइज़ है, तो उसके लिए मैं यहाँ पर ढाई इंच पर निशान लगा रही हूँ। आपका चेस्ट साइज़ कम है तो आप दो इंच या डेढ़ इंच भी ले सकते हैं। अब उसके बाद में दो इंच मार्जिन का हम ले लेंगे। अब इस तरीके से हम यहाँ पर निशानों को मिला लेंगे।
बैक पार्ट में आपने सिलाई का मार्जिन जितना भी लिया हो फ्रंट पार्ट में उसमें हाफ इंच जोड़ लीजिएगा। अब इसके बाद में हम आर्म होल का शेप लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं एक इंच पर एक निशान बनाऊंगी और हाफ इंच शोल्डर डाउन करेंगे। फिर हम यहाँ से शोल्डर डाउन जो हमने किया वहाँ से नीचे हम सेंटर लेंगे और अब इन निशानों को मिलाते हुए हम आर्म होल का शेप देंगे, हल्का सा अंदर से लेते हुए। ये तरीका बहुत आसान है आर्म होल का शेप लगाने के लिए और साथ में ही कोई रिंकल जो है आपके आर्म होल के पास जमा नहीं होंगे। नेक विड्थ का मैंने ढाई इंच पे निशान लगाया है, उससे मैंने जो शोल्डर डाउन किए थे उसे मिला लिया है। साढ़े छः इंच नेक की लंबाई रखूँगी, नीचे से चौड़ाई रखूँगी तीन इंच, ऊपर से मैंने नेक की चौड़ाई रखी है ढाई इंच। एक बॉक्स तैयार कर लेंगे और यहाँ पर जो आप शेप देना चाहे दे सकते हैं। मैं यहाँ पर राउंड शेप दूँगी तो उसका मैं निशान बना लूँगी। अब उसके बाद में यहाँ पर क्रॉस पट्टी के लिए निशान लगाऊंगी साढ़े तीन इंच पर और कमर के साइड से निशान लगाऊंगी ढाई इंच पर। यहाँ पर निशान लगाने के बाद में एक सीधी लाइन हम पहले बना लेंगे, उसके बाद हम शेप देंगे ताकि हमारा जो क्रॉस पट्टी का शेप है वो अच्छा बने। यहाँ पर देखिए अब इस तरीके से हमें शेप दे देना है हल्के हाथों से और कमर के साइड में यहाँ पर हाफ इंच ऊपर हम एक निशान बनाएंगे और इसे हम जो क्रॉस पट्टी है उससे मिला लेंगे। इससे आपका जो ब्लाउज़ की फिटिंग है वो अच्छी आती है, कोई रिंकल्स नहीं आते हैं। अब यहाँ पर हमें निशान लगाना है टक्स के लिए, जो कि 3.8 पर या फिर साढ़े तीन इंच पर आप लगा सकते हैं। ऊपर से यहाँ हम लेंगे डॉट पॉइंट का निशान, तो डॉट पॉइंट जो है मेरे इसमें है साढ़े दस इंच प्लस हाफ इंच करेंगे तो हो जाएगा ग्यारह इंच। तो यहाँ पर ग्यारह इंच पर मैंने निशान बनाया है। अब मैंने जो टक्स के लिए लिया था वो ढाई इंच एक्स्ट्रा लिया था, तो मैं उसका हाफ लूँगी। तो यहाँ से हमें इसका सेंटर लेना है, तो इस तरह टेप को मोड़ लेंगे और ये जो निशान हमने लगाया यानी जो लाइन है हमारी उसके दोनों साइड इतना ही हमें लेना है और निशान लगा लेना है टेप को मोड़ने के बाद। इससे आपका सेंटर आसानी से निकल जाएगा और इस तरह से आपका जो टक्स है उसका निशान बन जाएगा। यहाँ पर निशानों को हम ऊपर मिला लेंगे और इसके बाद में जो हमने नेक की लेंथ का जो निशान हमने लगाया था उसके नीचे से हमें यहाँ पर सेंटर लेना होगा क्रॉस पट्टी तक का।
और इस निशान से तीन इंच पर एक निशान बनाकर लाइन बना लेंगे। हमारा दूसरा टक्स होगा। अब इन दोनों पॉइंट्स के बीच का लेंथ हमको देखनी है कितनी है, तो यहाँ पर दो इंच में एक लाइन कम जितना आ रहा है उतने पर ही मैं इस तरफ में निशान लगाऊंगी। तो यहाँ पर हमारा तीसरा टक्स जो है वो बन जाएगा और इसे हम कमर के साइड इस तरह तिरछा मिला लेंगे। अब जो हमारा दो इंच में एक लाइन कम जितना था उतना ही हम इन दोनों पॉइंट से लेंगे और यहाँ से फिर हम इस टक्स को मिलाएंगे आर्म होल के साइड में तिरछा, इस तरह से मिला लेंगे। तो बहुत आसानी से ये चारों टक्स के जो निशान हमारे बन चुके हैं। अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी और इसी से मैं मेन फैब्रिक की कटिंग भी कर लूँगी। तो ये फ्रंट पार्ट मेरा कट हो चुका है। बीच से जहाँ हमने आई हुक की पट्टी का निशान लगाया था वहाँ से भी कट कर लेंगे। और ये आप देख सकते हैं, ये मैंने बैक नेक की कटिंग एंड स्टिचिंग का वीडियो शेयर किया था, उसमें मैंने नेक जो है इस तरीके से बनाया। बहुत आसान तरीका है, आप एक बार वीडियो ज़रूर देखिएगा। अब हम फ्रंट पार्ट स्टिच करेंगे तो पहले हम स्टिच करेंगे इसके जो हमने फोर टक्स के निशान लगाए थे, तो चारों टक्स को हम अच्छे से स्टिच कर लेंगे। इस तरीके से आप निशान लगाकर अगर स्टिच करते हैं टक्स को तो आपका जो पफ होगा फ्रंट साइड का वो बहुत अच्छा आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि पफ कितना अच्छा बना है। अब हम क्रॉस पट्टी को स्टिच करेंगे तो मेन फैब्रिक और लाइनिंग वाला फैब्रिक ले लिया है मैंने क्रॉस पट्टी का। अब देखिए मेन फैब्रिक को इस तरह से मैं फ्रंट पार्ट के ऊपर रखूँगी और जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है उसे मैं इस तरह से नीचे रखूँगी और अब हम यहाँ से इसे स्टिच कर लेंगे। तो ये मैंने स्टिच कर लिया है, आप देख सकते हैं इस तरीके से मेरी जो क्रॉस पट्टी है लग चुकी है। अब इसके बाद में नीचे से हमें स्टिच करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले आप एक्स्ट्रा जो पट्टी होगी उसे कट कर लीजिएगा और उसके बाद में यहाँ से इस तरह से फोल्ड कीजिएगा और फोल्ड करने के बाद में इस तरह से मेन फैब्रिक ऊपर आ जाएगा और जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है वो नीचे से आ जाएगा। अब इन दोनों पार्ट्स को इस तरह से जोड़ना है और इनके जो एंड्स हैं वहाँ पर इसे स्टिच कर लेना है इस तरीके से। स्टिच करने के बाद में यहाँ पर अब देखिए हम देखेंगे कि बहुत ही फिनिशिंग के साथ में हमारी क्रॉस पट्टी जो है वो स्टिच हो चुकी है। बहुत आसानी से आपको कोई कमर की पट्टी लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इस तरह से फिनिश हो चुके हैं मेरे दोनों ही पार्ट्स मैंने फिनिश कर लिए हैं। एक बार ज़रूर उसे देख ले कि लेंथ बराबर आ रही है दोनों की।
अब हम लगाएंगे हुक आई की पट्टी। तो यहाँ पर हुक की पट्टी मैंने ले ली है जिसे कि मैंने डबल फोल्ड करके रखा है और यहाँ पर नीचे से क्योंकि हमने फिनिश कर लिया है तो मैं यहाँ पर इसे इस तरह से फोल्ड करूँगी और इसके बाद में हम यहाँ पर इस तरह से स्टिचिंग कर लेंगे। तो स्टिचिंग मैंने कर ली है। अब इसे देखिए हम इस तरह से ओपन करेंगे, बहुत फिनिशिंग के साथ हमारी पट्टी लग चुकी है। अब इसके बाद में इसके ऊपर हमें प्रेस स्टिच करना है। प्रेस स्टिच करने के बाद में यहाँ से अब हमें इसे नेक के शेप से कट कर लेना है, यानी राउंड शेप ही रखा है। तो इस तरह से ये पट्टी को कट कर लेंगे, एक्स्ट्रा पट्टी को, और पीछे पूरा फोल्ड कर लेंगे। और फोल्ड करने के बाद में हम यहाँ पर इसके ऊपर
स्टिचिंग कर लेंगे थोड़ी दूरी से। स्टिचिंग मैंने कर ली है और ये देख सकते हैं आप कि मेरी जो हुक की पट्टी है वो तैयार हो चुकी है। अब इसी तरह से हमें एक और पट्टी लेनी है जो कि थोड़ी चौड़ी हम लेंगे और इसे हम स्टिच करेंगे इसके ऊपर रख कर, इसे भी हम नीचे से फोल्ड करेंगे और इसके बाद में देखिए यहाँ से हम स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। और स्टिच करने के बाद में अब हम फोल्ड करेंगे और ये स्टिचिंग के ऊपर ही हमें इस फोल्ड को रखना है और इसके ऊपर से फिर से हम किनारे स्टिच कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारी आई की पट्टी रेडी हो जाएगी। अब एक तिरछी पट्टी यानी बायस पट्टी मैंने ली है और इसे अब हम ल, हमें लगाना है गले के ऊपर। तो इसे मैं फोल्ड करूँगी और फोल्ड करके मैं इसके ऊपर लगाऊँगी। आप चाहे पाइपिंग बना लीजिए इसकी या आप चाहे तो इसे पूरा पीछे फोल्ड कर सकते हैं। यहाँ से भी देखिए इसे थोड़ा पीछे ले जाकर रखना है और फिर उसके बाद में स्टिच करना है। तो मैंने जो पट्टी है वो पूरी पीछे के साइड पलट ली थी, पाइपिंग नहीं बनाई है और इस तरह से मेरे जो दोनों पार्ट्स है वो रेडी है। ये मेरा बैक पार्ट है और इसके ऊपर हम फ्रंट पार्ट जो होंगे वो रखेंगे और यहाँ पर शोल्डर को ज्वाइन कर लेंगे। शोल्डर को ज्वाइन करने के बाद में हमें फिटिंग करनी है। तो यहाँ पर पहले मैं इस तरह से सीधे साइड में दोनों साइड स्टिच कर लूँगी, फिर इसे अंदर की तरफ मोड़कर हम स्टिच करेंगे तो फिनिशिंग के साथ हमारी स्टिचिंग हो जाएगी। और यहाँ पर मैंने इसके साथ में डबल लेयर अम्ब्रेला स्लीव बनाई है जिसकी की कटिंग एंड स्टिचिंग का वीडियो है मेरे चैनल पर। और अंदर मैंने यहाँ पर लाइनिंग वाले फैब्रिक को लगाया है ताकि ये कंफर्टेबल रहे वेयर करने में। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.